मोनेका तो आ गया आप कैसे हो दोस्तों सबसे पहला क्रमेंट अभी से कुमार दिका पूछते हैं कि गुरू जी के सामने नर्वस दिख रहे हो हितेश हाँ भाई नर्वस तो थाई मैं क्योंकि इससे पहले मेरे उनसे बातचीत वाली मुलाकात तो कभी हुई नहीं और जब पहली बार उनके सामने गया तो मुझे लगया मजाग मजाग में कोई ऐसी बात में हो जाए जिससे मुलाकात की दिखा उत्पात हो जाए तो मैं थोड़ा नर्वस था लेकिन गौरू भाई बहुत अच्छे हैं एसी कोई बात नहीं हुई और आपने देखा ये मुलाकात तो बहुत अच्छी रही तो I love you गौरू भाई जीत राठोट जी लिखते हैं बट टैक्टर बहुत चलते हैं हाँ अरे भाईया बंद करके लेगा मेरे यार जीत राठोट जी पूछते हैं तूद पेस्ट में नमक है नई भाईया हम तो राक से पेस्ट करते है उमारे तूद पेस्ट में तो बहाईया गोवर विनुवत गौतम जी लिखते हैं टेक्निकल गुरू जी से मुलाकात वाली वीडियो पर वारे भाईया मज़ा आ गया मारे खुछी के मन कर रहा है कि सब्सक्राइब बटन को फिर से दवा दू ना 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 भी या दुबारे मत दवा ना अनसब्सक्राइब हो जाएगा रोहिजी लिखते हैं आप इतने फनीयों कि कभी-कभी मैं सोचता हूँ कि सिंचैन और आप में कुछ भी फरक नहीं है अब मैं इतना भी अच्छा नहीं हूँ प्रीत राज लिखते हैं भाई आपकी वीडियो ट्रेंडिंग में क्यों नहीं आती आएगी भाई आएगी आप मेरे साथ रो ट्रेंडिंग में तो क्या टीवे में भी आएगी अभी जी पांडे जी लिखते हैं आई हाई मेरे सरमीले भाई नहीं भाई सच मुछ मेरा नेच्रा श्राय है यहां तो मैं अकेले में वीडियो बनाता हूँ इसलिए सरमरम नहीं लगती है लेकिन मेरे आसपास के लोगों से बुचो तो कहते हैं लड़का बड़ा सरमीला है और वीडियो देखो तो इतना बोलता है कोई मतलब कहता नहीं है कि यह लड़का वीडियो में इतना बोल रहा होगा प्रसान जी कहते हैं भाई एक साइलेंट सॉंग पर डास करो साइलेंट सॉंग कैसा होता है भाई अधिल खान जी कहते हैं सब रोश्टिंग चैनल जब टेक्निकल गुरू जी की कॉपी के चैनल का वीडियो बनाते हैं तो उसमें आपका नाम भी डालते हैं तो मुझे बहुत बुरा लगता है आपके इस बारे में क्या विचार हैं अरे आदिल खान जी आप परिशान मत हो भाई देखो हमारा नाम रोशन होना चाहिए हर समा पर कोई प्रसंसा करे या बुराई करे हमारी चर्चाएं होनी चाहिए हर जुमा पर अरे भाई जब मैंने पहली वीडियो बनाई थी ना और देखी तो बड़ी बोरिंग थी फिर मैंने दुबारा बनाई अपने हिसाब से तो उसमें बड़ा मजा आया तो फिर मैंने वही कंटिन्यू कर दिया और मैं आपसे भी कहना चाहता हूँ कि बस हसते राग रो बहाना हो ना हो ताकि सामने वाले को टैंसन रहे कि साले को किस बात की खुसी है राकेश सावन जी पूछने कि आपकी टीम में कितने लोग हैं भाई दो एक तो मेरी टेक्निकल दोस फैमली और एक मैं गणपती entertainment पूछते हैं कि हितेश जी आपको संकर वे किष्ण भगवान ने ऐसा क्या दे दिया जो आप उनसे बहुत परभावित हूँ नई भाई देखो सब कुछ ही उन्हें दिया है और बात रही उनकी मुझे personality बहुत अच्छी लगती है किष्ण भगवान की जो राजनितिक समझ है वो मुझे बहुत अच्छी लगती है और संकर भगवान का जो bold personality है उससे मैं वहुत ज़ता परभावित हूँ तो उनकी personality से मैं वहुत परभावित हूँ और देने को तो सब कुछ ही दिया है थोड़ी सी नाराज सौनाली सिना जी कहते है कि boys पे जोग सुनाना अपसे अरे सौनाली जी तुस्सी नाराज नहुआ करो अच्छा एक सुनो एक लड़का ना बस स्टैट पर लड़की को इंप्रियास करने के लिए गाना गाला था तो लड़की रहा वाओ तुम्हारी यावाज कितनी अच्छी है छोले कुल्चे बेचा करो अंकित नारूज लिखते हैं आपको ही डीजे हसकल डू हसकल का हसकल को उतको भई यह कौनसे परकार की भांग पी के कमेंट किया है और आपकी कुछ प्यारे प्यारे बहुत सारे अप्रिशेशन भी मिले है एस खान लिखते हैं कि रितेस ब्रो रितेस बहुत बढ़िया ना बहुत बढ़िया भाई रितेज ब्रो यूर हेल स्टाइल सो नाइस कौन से टेलर से कटवाए हो दी टेक प्लेस लिखते हैं कि मैं आपका हेटर था मगर आपके वीडियो देख देख कर डाई हाड फैन बन चुका हूँ क्या बात है लोड़े किशन कुमाज लिखते हैं तुम्हारा कोई जवाब नहीं अच्छा अब हम ऐसे सवाल हो गए गौरव सर्मा लिखते हैं क्या बात है छोड़े कंटेंड भी अच्छा है और बोलने का तरीका भी कमाल होता जा रहा है प्राव लिखते हैं ता फर्स्ट यूस्फुल इंफर्मेशन डेट आई गट फ्रम यूर चैनल अरे वही या बढ़ा ही कर रहे हो बुरा ही कर रहे हो सच्ची बटानेज लिखते हैं तेस्तर केम चो मजा माचो आप बहुत हस्मुक इंसानों बखवान करें गया आप ऐसे हमेशा हसते रहो और हसाते रहो जी मेरे भाई और अन्तिम कमेंटें हिमान सुराजी का पूछते हैं कि आपने कभी किसी को किस किया है नहीं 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 बदो अज पर अज पर इसमा है विडियों को लाइक और शेर कर देना देंकि प्यारी बातों को मुझे कमेंट नहीं बता देना और तब तक ज्यान पर बिलकाप्नी आपनी गेल्फ्रेंड का और गेल्फ्रेंड भी ध्यान रख अपने बॉइफ्रेंड का और फोटो वोटन ना भेज़े उने क्योंकि देखकर डिलीट कर दूँआ इससे बड़ा जूट कोई और नहीं है अब हाल जिया का जान दिया इकुरार कर मुझे प्यार कर मन कहना मेरा बाई आज कल के पतियों की भी कोई ज़त नहीं है एक पती न अपने ओफिस में फेस्बूक पर इस्टेटास अपडेट किया कि पंची बनू उड़ता फेरू मस्त गगन में तो उसकी पत्नी न नीचे कमेंड किया कि जैसे जमीन पर आ जाओ ना पांच रुपय का धनिया ले आना तर राम तर राम तर राम